Hello everyone, welcome to TheGeoecologist GS। मैं हूं डॉक्टर कृष्णानंद और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे एनसीईआरटी सीरीज में, जिसमें हम fundamentals of physical geography class 11th का ज्योग्राफी जो है उसका आज चैप्टर नंबर 7 डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है Landforms और उसके Evolution से रिलेटेड। तो जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया में वैरायटी ऑफ Landforms है और उसके प्रोसेसेस हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस की बात की थी। तो आप देखेंगे प्रोसेसेस जिसमें बहुत सारे एजेंट्स ऑफ डेन्यूडेशन है, यानी रनिंग वाटर है तो फ्लूवियल है, अंडरग्राउंड वाटर है तो कार्स्ट है, ग्लेशियर है तो ग्लेशियल प्रोसेस है, उसके अलावा कोस्टल प्रोसेस है, विंड ड्रिवन है तो उसको एओलियन प्रोसेस कहते हैं। तो इनसे ही रिलेटेड ये सारे Landforms भी हैं। तो एक एक करके हम सारे fluvial, karst, glacial, coastal, aeolian, ये सारे Landforms को देखेंगे, उनके इरोजनल फीचर्स कौन से हैं और उनके डिपोजिशनल फीचर्स कौन से हैं, ये इस चैप्टर में बहुत अच्छे से बताया गया है। तो आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस पे हम सारा वीडियोस जल्दी ही लाने वाले हैं और भी वीडियोस ज्योग्राफी, जीएस एंड बाकी सारे टॉपिक्स पे भी आने वाली है। और इसको आप शेयर जरूर करिए लोगों से, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन प्रेस करना ना भूलें। तो आइए रिवाइज करते हैं हमारे Landforms वाले चैप्टर को। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह है चैप्टर नंबर 7 और इसका नाम है Landforms and their Evolution। तो जैसा मैंने बोला, इस चैप्टर से पहले अगर आपने जियोमॉर्फिक प्रोसेस को नहीं समझा तो इस चैप्टर में आपको दिक्कत आ सकती है। क्यों? क्योंकि प्रोसेस जैसा होगा उसी हिसाब से फॉर्म्स इवॉल्व करते हैं जियोमॉर्फोलॉजी में। इसीलिए इससे पिछला यूनिट जो जियोमॉर्फिक प्रोसेस था वो बहुत इंपॉर्टेंट था। तो ऐसे ही आप एक के बाद एक अगर देखेंगे तो इंटरकनेक्टेड है ये चैप्टर्स। तो Landforms को समझते हैं और देखते हैं कि धरती पे बहुत सारे तरीके के Landforms हैं और बहुत सारे जो डेन्यूडेशनल प्रोसेस है जिसमें वेदरिंग, इरोजन, मास वेस्टिंग है ना, और उनके बहुत सारे एजेंट्स हैं जैसे running water, ground water, wind, glacier, wave, ये सारे एक्शंस परफॉर्म करते हैं। इनको हम बोलते हैं जियोमॉर्फिक एजेंट्स। इन जियोमॉर्फिक एजेंट्स से क्या होता है, धरती का सरफेस को शेप मिलता है, Landforms क्रिएट होते हैं। कुछ इरोजनल डोमिनेटेड होते हैं तो उसको इरोजनल Landforms बोलते हैं, कहीं डिपोजिशन डोमिनेटेड होता है तो उसको डिपोजिशनल लैंडफॉर्म बोलते हैं। तो यही सारा का सारा जो है वो प्रोसेस चल रहा होता है। अब यहां बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सा है, देखिए, if landform is a small to medium sized part of surface of earth, what is a landscape? तो यही चीज है कि लैंडफॉर्म और लैंडस्केप अगर आप देखेंगे दोनों में फर्क है, राइट। तो ये चीज को समझने के लिए आपको इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ना चाहिए। तो बहुत सारे Landforms जो आप देखेंगे वो इकट्ठा होके क्या बनाते हैं, एक लैंडस्केप बनाते हैं। लैंडस्केप एक लार्जर ब्रॉडर पिक्चर को समझाता है आपको। एक लैंडस्केप में अलग-अलग टाइप के Landforms मिल सकते हैं आपको, राइट। तो every landform has a beginning और उसका जो है धीरे-धीरे क्या होता है, Evolution होता है। तो इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक कॉन्सेप्ट आता है जिसको बोलते हैं ऑर्गेनिक कॉन्सेप्ट। अब जैसे हम लोग ह्यूमन बीइंग्स हैं तो हम क्या होते हैं, छोटे होते हैं बचपन से, बड़े होते हैं, मैच्योर होते हैं, ओल्ड होते हैं, तो ये हमारा लाइफ साइकिल है। ऐसे ही इवोल्यूशनरी Landforms की जब बात करते हैं, evolution of landforms जब बोलते हैं, तो उसी ऑर्गेनिक कॉन्सेप्ट से ही हम क्या करते हैं, आइडिया डिराइव करते हैं और Landforms का Evolution को पढ़ते हैं कि जैसे जैसे Landforms भी क्या होते हैं, यूथ से मैच्योर से ओल्ड की तरफ जाते हैं और उनका क्या शेप, साइज, नेचर स्लोली क्या होता है, बदलता रहता है, और उसमें रोल है इन्हीं प्रोसेसेस और इन्हीं एजेंट्स का। इसीलिए प्रोसेसेस और एजेंट्स को पढ़ना बहुत जरूरी है अगर आपको Evolution को पढ़ना है तो, राइट। तो चेंजेस इन क्लाइमेटिक कंडीशन और हॉर्टिकल और horizontal movement of land masses की वजह से क्या होता है, प्रोसेसेस में फर्क होता है, और प्रोसेस में फर्क होगा तो कहां फर्क होगा, Landforms मॉडिफाई होगा, इवॉल्व होगा, ट्रांसफॉर्म होगा। यही बातें कही गई हैं यहाँ पे। तो इसका मतलब क्या है कि each and every landform has a history of development and changes through time. इसी को आप बोलते हैं Evolution. यही इस चैप्टर का टाइटल है। तो ये बेसिक आइडिया है। और Evolution में हम किस तरह से देखेंगे, यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड की तरह। तो ये जो थॉट प्रोसेस है कि यूथ से मैच्योर से ओल्ड में ट्रांसफॉर्म होता है, जैसे हम ट्रांसफॉर्म होते हैं, ये आइडिया आता है 1890s में आके। क्यों आता है सोचिए, क्योंकि डार्विन का जो थियरी था वो इतना इन्फ्लुएंशियल था कि जितने भी जियोलॉजिस्ट और जियोमॉर्फोलॉजिस्ट ज्योग्राफर थे वो भी डार्विन की तरह ही Evolution ऑफ स्पीसीज के तर्ज पे Evolution of Landforms को पढ़ रहे थे उस जमाने में। इसलिए आपको ये यूथ मैच्योर ओल्ड उससे इन्फ्लुएंस होकर दिखता है। इसी बात को हम जानते हैं डार्विनिज्म के फॉर्म में। डार्विनिज्म कौन सा इज्म है, कौन सा वे ऑफ थिंकिंग है? अगर आप हर चीज को इवोल्यूशनरी वे में जैसे लाइफ को सोचते हो वैसे अगर सोचते हो तो आप डार्विनिस्ट हो, राइट। तो इसी से यह आइडिया डिराइव होता है ज्योग्राफी में। और इसमें सबसे पहला जो एजेंट है वो है रनिंग वाटर। रनिंग वाटर से जो Landforms बनते हैं उनको हम एक शब्द से डिनोट करते हैं fluvial landforms, फ्लोइंग वाटर से बना हुआ Landforms, रनिंग वाटर से। तो स्ट्रीम हो सकता है, राइट, जो वैली में रिवर होता है वो होता है, या छोटे से you know feature भी हो सकते हैं, शीट इरोजन जहां पे होता है, ओवरलैंड होता है, राइट। बारिश होती है तो सबसे पहले शीट और ओवरलैंड होता है, उसके बाद स्ट्रीम और गली। तो ये आप देखेंगे धीरे धीरे इवॉल्व होता है। अब जैसे माउंटेन से, पहाड़ से पानी उतरता है तो सबसे पहले बहुत विगरस होता है, बहुत एनर्जी होती है, उसको यूथफुल स्टेज कहते हैं हम लोग, राइट। और विथ टाइम क्या होता है, स्ट्रीम चैनल जो है वो धीरे धीरे क्या होता है, उसका ग्रेडियंट जेंटलर होने लगता है। आप सोच के देखिए India में जब गंगा पहाड़ों में होती है, उसके बाद जब धरती पे नीचे आती है प्लेन्स में, और फिर जब डेल्टा रीजन में जाती है तो कैसे फर्क है। तो इसी में आपका सारा का सारा Evolution इन्वॉल्व होता है। तो इसी बात को हम देखते हैं। और यहाँ कहा गया है कि उनका सो जो फैक्टर्स है, जैसे वेलोसिटी है, डिपोजिशन है, इरोजन है, ये सारी बातें बदलती रहती हैं विद टाइम, राइट। और स्लोप भी चेंज होता है, from high degree of slope to medium degree of slope to एकदम फ्लैट स्लोप्स हो जाते हैं, तो स्लोप के एंगल्स भी बदलते रहते हैं, राइट। तो ये चीज को देखना है। अब ओवरलैंड फ्लो की बात हम करते हैं कि बारिश हुआ और धरती पे पानी आया और ऊपर से जो फ्लो करके निकल गया पानी, परकोलेशन नहीं हुआ, तो इसको, इससे क्या इरोजन होगा? सरफेस से जो मिट्टी निकाल के पानी ले जाता है इसको बोलते हैं ओवरलैंड फ्लो, और होता है इससे शीट इरोजन। जैसे बेड शीट ऊपर का सरफेस है, तो ये वर्ड याद रख लीजिए, शीट इरोजन, राइट। अब इसी शीट इरोजन की वजह से आगे जब थोड़ा सा अगर डीपनिंग हो गया इसमें, तो क्या हो जाएगा, रिल्स क्रिएट हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं कि रिल्स मतलब अगर आप कहीं पे ऐसे देखेंगे बारिश हुआ और बारिश के बाद ऐसे ऐसे मार्क्स बन गए जमीन पे, इनको बोलते हैं रिल्स। और यही जब डीप हो जाते हैं रिल्स, जब ऐसे क्रिएट हो गया लैंड पे, तो इसको हम लोग बोलते हैं गलीज। तो पहले रिल्स बनता है, फिर गलीज बनता है, और सबसे पहले शीट इरोजन। तो शीट इरोजन, रिल इरोजन, फिर गली इरोजन, ये सीक्वेंस है, राइट। ये चीज को ध्यान रखिए। और उसके बाद फिर बहुत बड़ा वैली क्रिएट होता है, फिर नेटवर्क ऑफ वैलीज बन जाता है इरोजन होते होते। तो यही प्रोसेस जो है वो ग्रेजुअल प्रोसेस है, राइट। और लास्ट में देखिए कि क्या होता है, ड्रेनेज डिवाइड्स भी क्रिएट हो जाते हैं। जैसे आप इंडस इधर गया, गंगा और उसके ट्रिब्यूटरी इधर गए, तो ये एक ड्रेनेज, एक दूसरा ड्रेनेज सिस्टम हो गया, ड्रेनेज डिवाइड हो गया, राइट। तो इसमें इसके ट्रिब्यूटरीज होंगे, इसमें इसके ट्रिब्यूटरीज होंगे। तो इसमें आप देखेंगे नीचे आते आते तक मैच्योरिटी के उस स्टेज तक पहुंचते पहुंचते आप देखिए यहाँ पे कुछ शब्द यूज किया गया है कि इरोजन तो करता रहता है, लैंड सरफेस इरोड होता रहता है, तो धीरे धीरे फ्लैट होता जाता है लैंड। लेकिन अब जब नीचे के स्टेजेस में जाएंगे तो कई बार बहुत हार्ड रॉक्स ऐसे बच जाते हैं, ये इरोड नहीं होते, इनको कहा गया है मोनाडनॉक्स, ठीक है। तो ये रेमिनेंट वो रह गए जो इरोड नहीं कर पाया पानी, पानी से जो बच गए हार्ड रॉक सरफेसेस जो इरोड नहीं हो पाए, वो ऐसे हिल्स की तरह, माउंट्स ऑफ रॉक्स की तरह जब इकट्ठा होते हैं प्लेन एरियाज में, ठीक है। India में अगर आपको ये देखना है तो आप गया प्लेन्स को थोड़ा देख सकते हैं बिहार में या और भी कुछ एरियाज में, वहां पे आपको दिखेगा कि पूरा पूरा फ्लैट एरिया है और बीच में ऐसे एक हिलॉक बचा हुआ है, वो इरोड नहीं हो पाया आज भी। तो ऐसे आपको देखने को मिलता है मोनाडनॉक्स। और ये जो प्लेन बनता है लास्ट में, इसको बोलते हैं पेनी प्लेन, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, पेनीप्लेनेशन। तो अगर पेनी प्लेन कहीं सुनिए तो किससे बना हुआ प्लेन, किसके इरोजन के द्वारा, रनिंग वाटर के द्वारा, राइट। तो यही पूरा का पूरा प्रोसेस है। इसी को यहाँ एनसीईआरटी में दिया गया है। यूथ स्टेज में क्या होता है, मैच्योर में क्या होता है, ओल्ड में क्या होता है, और उनमें कौन से इरोजनल लैंडफॉर्म होते हैं, कौन से डिपोजिशनल लैंडफॉर्म होते हैं। तो आप देखिए यूथ में स्ट्रीम जो होता है वो बहुत फास्ट फ्लो करता है, तो क्या बनाता है, वी शेप वैली बनाता है, गॉर्जेस एंड कैनियंस बनाता है, राइट। और धीरे धीरे क्या होता है, स्ट्रीम जो है जब आगे बढ़ता है तो फिर मियांडरिंग करता है और चेंजेस लाता है। तो शुरू में इसमें वाटरफॉल मिलेगा आपको, रैपिड मिलेगा आपको, ये सब यूथ स्टेज के फीचर हैं, राइट। और जब माउंटेन से उतर रहा होता है तो ये चीजें आपको ज्यादा मिलेंगी। मैच्योरिटी में अगर आप नदी में चले जाओ तो मैच्योर स्टेज में ये वी शेप जो है वो धीरे धीरे ब्रॉड हो जाता है, वैली बड़ा होने लगता है नदी जब ऐसे चल रही होती है तो, राइट। तो इसमें वी शेप जो है वो डीपनिंग जो है वो खत्म हो जाती है, ब्रॉडनिंग शुरू हो जाती है। तो शुरू में डीप होता है वैली और बाद में ब्रॉड हो जाता है वैली, और बाद में तो और पूरा फ्लैट हो जाता है। तो यही यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड का सीक्वेंस होता है, राइट। तो अब देखिए फ्लड प्लेन्स में कैसा हो जाता है रिवर का स्टेटस, राइट। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा meandering and other things, right. इसके बाद आप ओल्ड में आएंगे तो नदी के पास इतनी ताकत नहीं बचती, जैसे हम ओल्ड हो जाते हैं तो हम वीक हो जाते हैं, तो ऐसे ही भी रिवर अपना सेडिमेंट्स जो उठा के लाया था वो छोड़ने लगता है। नदी के बीच बीच में आपको यहाँ पे सेडिमेंट डिपोजिशंस मिलेंगे और चैनल इनके बीच से बहता हुआ दिखेगा, इसी को बोलते हैं ब्रेडेड चैनल्स। तो ओल्ड स्टेज में नदी क्या करती है, वो ब्रांचिंग कर लेती है अपने आप को, डिस्ट्रीब्यूटरीज में टूट जाती है, और इससे क्या होता है, ड्रेनेज में डिवाइड क्रिएट होता है और लेक, स्वैम्प, मार्शेस क्रिएट होते हैं, राइट। तो ये आप देखेंगे फाइनली, और जब सी से नदी जाके मिलती है तो यहाँ पे डेल्टा का फॉर्मेशन होता है। तो यही यूथ स्टेज और मैच्योर ओल्ड का जो सीक्वेंस है। अब इरोजनल Landforms को अगर आप देखें एक एक करके तो देखिए वैलीज क्रिएट हुआ तो V shape valley, gorge, canyon, ये सब कुछ फीचर आप याद रख सकते हैं और इनको यहाँ इमेज में भी दिया गया है। इसके अलावा pot hole and plunge pools भी इंपॉर्टेंट है फीचर। नदी के किनारे में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको गड्ढे दिखेंगे, राइट। तो आप देख सकते हैं कि ये नदी के किनारे गड्ढे जो पत्थरों में दिखते हैं, क्या हुआ होगा सोच के देखिए। बारिश जब हुआ, पानी जब नदी लेके आया तो उन गड्ढे में गड्ढा क्रिएट कैसे हुआ? वो इससे क्रिएट हुआ कि वहां पे जो सॉल्युबल मिनरल्स थे उसको क्या हुआ, इरोड कर दिया, लेके चला गया पानी, तो गड्ढा बच गया। आपने अगर बाहुबली मूवी देखा है तो प्रभास जब वो शिवजी को लेके जाते हैं, राइट, तो आप उनके जो लैंडस्केप है उसको गौर करिए, उसमें बहुत सारे गड्ढे आपको दिखेंगे, राइट। आप इमेज में देख सकते हैं, तो आपको दिखेगा कि वहां बहुत सारे पॉट होल्स मिले हैं। आप अगर नदी किनारे जाएंगे तो वैसे बहुत सारे पॉट होल्स मिलेंगे। वैसे आमतौर पे पॉट होल्स हम लोग बारिश के बाद अपने सड़कों के गड्ढों को भी कह देते हैं, है ना। तो बेसिक आइडिया यही है। और प्लंज पूल्स जो होते हैं वो वाटरफॉल के नीचे जो गड्ढा क्रिएट हो जाता है उसको कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे कितना इंटरेस्टिंग इमेजेस दिया हुआ है, राइट। तो ये जो गॉर्ज का इमेज दिया है, ऑलमोस्ट ये आई शेप वैली है, राइट। तो यहाँ पे बहुत डीप वैलीज है, ये यूथ स्टेज के फीचर्स हैं, है ना। तो ये चीजों को थोड़ा सा आप ध्यान रख के देख सकते हैं। इसके अलावा जब मियांडरिंग होती है तो बहुत फेमस है ये इंट्रेंच्ड मियांडर है यूएसए में, कोलोराडो का। देखिए कितना डीप नदी यहाँ पे है, तो इरोड करते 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 यहाँ तक पहुंच चुकी है, एंट्रेंच हो चुका है ये वैली, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रैंड कैनियन का इंपॉर्टेंट फीचर है। तो ये सब चीजें आपको देखने को मिलती है मियांडरिंग में। तो यहाँ पे लिखा है इंसाइज्ड मियांडर या एंट्रेंच्ड मियांडर। इंसिजन होता है जब रैपिड कटिंग, अंडर कटिंग करता है रिवर, नीचे की तरफ वर्टिकल इरोजन करता है, तो आपको दिखेगा ये। तो इंसाइज्ड और इंट्रेंच्ड मियांडर का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कोलोराडो का। फर्दर आप देखिए रिवर टेरेसेस क्रिएट होते हैं, नदी के दोनों तरफ आप देखेंगे कि नदी यहाँ से जा रही है और इधर भी ऐसे टेरेस है और इधर भी ऐसे टेरेस है। कई बार टेरेस सिर्फ एक साइड होता है और कई बार दोनों तरफ टेरेस होता है। तो अगर पेयर्ड होगा तो दोनों तरफ होगा और इम्पेयर्ड है यानी सिर्फ एक ही तरफ टेरेस क्रिएट हुआ है नदी में, इसी को पेयर्ड और इम्पेयर्ड टेरेसेस के रूप में जानते हैं आप। फिर आते हैं डिपोजिशनल फॉर्म्स में, तो अलूवियल फैंस आपको देखने को मिलता है। जब आप देखेंगे पहाड़ से कोई नदी निकलती है ऐसे और नीचे ऐसे फैन डिपॉजिट्स कर देती है, ये फैन की तरह। अब ये फैन कौन सा फैन है? जो जापानीज फैन हम लोग बोलते हैं ना, ऐसे वाला पंखा, ऐसा आपको दिखेगा ये फैन शेप में, राइट। तो फैन हो या कोन हो, ये कोनिकल शेप या फैन शेप आपको देखने को मिलता है depositions, right. Alluvial fans and cones कहते हैं इनको। आप यहाँ पे इस पिक्चर में भी देख सकते हैं जो मैं आपको बता रहा था, ये यहाँ से ये जो फैन क्रिएट हुआ है यहाँ पे, राइट। तो ये बहुत कॉमन है। फिर डेल्टा रीजन में आ जाइए, नदी जब अपने ब्रांचेस में टूट गई है, ब्रेडिंग हो गया है चैनल का, तो यहाँ पे डेल्टा फॉर्मेशन हो रहा है। बहुत फेमस है अपने यहाँ पे सुंदरबन का डेल्टा, कृष्णा और रिवर पे जो डेल्टा है वो भी बहुत फेमस है, यहाँ पिक्चर में भी दिया गया है, राइट। और बीच में आप देखेंगे फ्लड प्लेन्स में क्या क्या चीजें मिलती हैं आपको। तो फ्लड प्लेन तो अपने आप में एक फीचर है ही, उसमें नेचुरल लेवीज जिसको नेचुरल एम्बैंकमेंट कहते हैं, नदी अपना जो डिपोजिशनल फीचर्स को अपने साथ साथ अपना बांध खुद बनाती है। और पॉइंट बार्स होते हैं, नदी के बीच में आपने ऐसे डिपोजिशंस देखे होंगे, इसको पॉइंट बार्स कहते हैं, जो कि यहाँ पे आपको दिख सकता है इमेज में, राइट। तो ये बीच बीच में जो डिपोजिशंस ऐसे छोड़ती है नदी, राइट, ये हो गया मियांडरिंग चैनल, राइट। और इसके साथ के साथ ये दोनों तरफ जो मिट्टी इकट्ठा हो जाता है इसको नेचुरल लेवीज कहते हैं, नेचुरल एम्बैंकमेंट कहते हैं, है ना। तो इसको आप देख सकते हैं यहाँ पे। और मियांडर बार्स भी क्रिएट होते हैं। इसके अलावा आप ये इमेज देखिए, इसको प्रैक्टिस जरूर करिए। ये जब नदी कोर्स बदल देती है तो उसका जो पुराना वाला कोर्स था वहां पे अगर लेक क्रिएट हो गया तो ये जो शेप है, ये जो हॉर्स शू शेप है, इसको ऑक्सबो लेक भी कहते हैं, राइट। और बीच में पॉइंट बार्स आपको दिखेंगे यहाँ पे। तो ये कॉमन सा चीज आपको मियांडरिंग वाले एरियाज में मियांडर लूप्स डेवलप होते हैं। और यहाँ पे एक चीज आपको दिखेगा इमेज में, सैटेलाइट इमेज में, यहाँ पे पानी तो नहीं है लेकिन ये शेप ऐसा आपको दिख रहा है कि नदी पहले यहाँ रही होगी। इसको मियांडर स्कार्स भी कहते हैं। स्कारिंग जैसे हो जाता है, आपके शरीर पे कोई घाव हुआ हो और मिट गया भी हो घाव तो फिर भी स्कार रह जाता है, निशान रह जाता है, वैसे इसको मियांडर स्कार्स भी कहते हैं। तो ये शब्दों को सीख लीजिए। तो मियांडर जो बेसिकली है ये कुछ चीजों के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये देखिए, propensity of water flowing over gentle gradients to work laterally, तो लैटरल इरोजन और प्रोपेंसिटी ऑफ वाटर कैसा है, unconsolidated nature of alluvial deposits, अगर अलग अलग तरीके डिपॉजिट्स हैं, और उसके अलावा कोरियोलिस फोर्स इंपॉर्टेंट है। तो ये फैक्टर्स यहाँ पे दे दिया गया है, राइट। ये सारी चीजों को आप थोड़ा सा नोट करके रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप मियांडरिंग को पढ़ते हैं, ऑक्सबो लेक के फॉर्मेशन को एक्सप्लेन करते हैं, है ना। तो ये सब चीजें बात कर सकते हैं। और दुनिया भर के एग्जाम्पल हैं, India में तो अपना गंगा ब्रह्मपुत्र सिस्टम है ही पूरा पूरा भरा हुआ है इस एग्जाम्पल से, राइट। इसके अलावा आप और भी कंट्रीज के रिवर को पढ़िए, देख सकते हैं एग्जाम्पल। फिर आता है जब ये तो सरफेस की बात हो गई इरोजनल डिपोजिशनल फीचर्स की।
जब यही पानी ग्राउंड के नीचे परकोलेट कर जाता है तो वहां भी ये क्या करता है, नीचे जाने के बाद एक पूरा सिस्टम क्रिएट होता है, नदी जैसा ही सिस्टम। बस डिफरेंस ये है कि अब इसके ऊपर ये लैंड है, लैंड के नीचे ये अंडरग्राउंड में काम कर रहा है, इसी को बोलते हैं ग्राउंड वाटर। तो ग्राउंड वाटर को जब हम पढ़ते हैं तो इसको कई बार karst topography या karst Landforms की तरह पढ़ते हैं। अब अंडरग्राउंड सेक्शन में अगर पानी इरोजन करेगा तो नीचे केव कर देगा, अलग अलग फीचर बनाएगा, है ना। तो छोटे छोटे जो होल्स क्रिएट होते हैं, जैसे वहां पॉट होल था, यहाँ पे स्वॉलो होल क्रिएट होता है, सिंक होल क्रिएट होता है। ये लैंड देखेंगे आप सबसाइड कर गया, ऊपर से लैंड इरोड हो गया तो ये गड्ढा बच गया। अब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये गड्ढा तो जमीन के ऊपर है, लेकिन शुरू में लैंड यहाँ रहा होगा, अब ये ऊपर से इरोड हो गया तो ये गड्ढा नीचे से पानी ने क्रिएट कर दिया है। मतलब कई बार जमीन धंस जाती है, नीचे से पानी उसको इरोड करके लेके जाता है ऐसे एरियाज में, खास करके कौन से एरियाज में, लाइमस्टोन वाले एरिया में जो सोल्यूबल होता है वाटर से, राइट। तो अब देखिए क्या क्या क्रिएट हुआ है यहाँ पे, केव सेक्शन, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पीलियोथेम्स। UPSC में ज्योग्राफी ऑप्शनल में क्वेश्चन आ चुका है प्रीवियस ईयर्स में, आप देखेंगे तो कि स्पीलियोथेम्स क्या होते हैं। तो केव के अंदर जो फीचर्स होते हैं, कौन से फीचर है, तो आप देखिए ये जो पिलर जैसा फीचर है, हैंगिंग है वॉल से ऊपर से, तो इसको स्टैलेक्टाइट कहते हैं। नीचे से ये पिलर जो बन रहा है इसको स्टैलेगमाइट कहते हैं। तो जी फॉर ग्राउंड और सी फॉर सीलिंग, ऐसे याद रखेंगे तो स्टैलेक्टाइट स्टैलेगमाइट याद रख सकते हैं। और ये केव का माउथ है। तो इस सारे फीचर को एक वर्ड अगर मैं बोलूं, वो बोलते हैं ना अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, स्पीलियोथेम्स, ठीक है। और ऐसे ही आप देखिए कितने सारे होल्स अंडरग्राउंड वाटर ने निकाल दिया मटेरियल, तो वैली सिंक जिसको उवाला भी कहते हैं। अब ये आपको धरती पे फीचर मिलेगा कहाँ, तो नॉर्थ ऑफ मेडिटेरेनियन जितने भी एरियाज हैं उसमें बहुत कॉमनली पाया जाता है, राइट। खास करके अगर आप देखेंगे एड्रियाटिक सी के आसपास वाला एरिया, अगर आप देखेंगे ब्लैक सी के आसपास कुछ एरिया, इधर रोमन्स जहां पे थे, रोमन्स एंड ग्रीक्स को आपने हिस्ट्री पढ़ा है, तो वो जितना भी मेडिटेरेनियन का एरिया है, right from Italy, you know, वो वाला एरिया जो पूरा है आपका ग्रीस, तो उसमें जितने आइलैंड्स उसमें बहुत सारे फीचर्स आपको कॉमनली देखने को मिलते हैं। क्रोएशिया में तो बहुत बड़े बड़े केव्स हैं, है ना। तो इन चीजों को आप देख के समझ सकते हैं, इनके एग्जाम्पल्स देख सकते हैं, यही बात यहाँ बताई गई है। तो इरोजनल Landforms में फीचर देखिए क्या क्या है, पूल्स है, सिंक होल है, लैपी है, राइट, लाइमस्टोन का पेवमेंट क्रिएट होता है। तो स्वॉलो होल जो है वो क्या है, नाम ही है स्वॉलो, कौन निगल गया, पानी क्या हुआ, जमीन को निगल गया, गड्ढा क्रिएट करके छोड़ गया, डिप्रेशन क्रिएट करके छोड़ गया। ऐसे ही सिंक होल है, इसका ओपनिंग जो है वो ऊपर में फनल शेप है, ऐसा अगर क्रिएट हुआ, ऊपर से लैंड हट गया, ये फनल जैसा शेप, इसको सिंक होल कहते हैं, राइट। तो कई बार लोग कंफ्यूज होते हैं, पॉट होल ऊपर वाला रनिंग वाटर वाला फीचर है और सिंक होल अंडरग्राउंड वाला प्रोसेस का फीचर है, दोनों में फर्क है, तो ये कंफ्यूज नहीं होइए। ऐसे ही जब बहुत बड़ा एरिया, अगर पूरा डेजर्टिक एरिया जैसा हो, बहुत बड़ा लार्ज लैंडस्केप हो, तो इसमें डोलाइंस बन जाते हैं, इतने बड़े सिंक एयर क्रिएट हो जाते हैं, ऊपर से पूरा जमीन हट गया, नीचे ऐसे वैली की तरह गड्ढा बना हुआ है, इसको डोलाइंस भी कहते हैं।
ऐसे ही आप देखिए यहाँ पे रूफ कोलैप्स हो जाता है, केव क्रिएट होता है, तो वैलीज अगर नीचे क्रिएट हो गई, जैसे जमीन के ऊपर वैली है वैसे अगर जमीन के नीचे वैली क्रिएट हो गई तो वैली सिंक्स या उवालाज कहते हैं इनको, राइट। और रिजेस जो क्रिएट होते हैं तो आप देखेंगे उनको क्या कहते हैं, अगर ऐसा क्रिएट हो गया स्ट्रक्चर जमीन के अंदर, राइट, तो इसको लैपीज कहते हैं, राइट। तो ये सब, और यहीं पे पेवमेंट क्रिएट हो गया लाइमस्टोन डिपोजिशन से, तो उसको लाइमस्टोन पेवमेंट कहते हैं। और केव के अंदर के फीचर्स आपने देखे जो स्टैलेक्टाइट, स्टैलेग्माइट, ये फीचर, तो अब देखिए यहाँ पे फोटोग्राफ में भी दिया हुआ है, राइट। तो ये देखिए ये स्टैलेक्टाइट है, जमीन के ऊपर से जो राइज करता है ये स्टैलेग्माइट हो गया, और दोनों जुड़ जाते हैं तो उसको पिलर कहते हैं। ऐसे ही धरती के ऊपर जो सरफेस पे लाइमस्टोन डिपोजिशन हो गया उसको फ्लो स्टोन्स कहते हैं। तो ये सब नेम्स जो है वो बहुत कॉमन नेम्स हैं। अब ऐसे ही तीसरे प्रोसेस में चलते हैं, ग्लेशियर से कैसे लैंडफॉर्म क्रिएट होता है। तो ग्लेशियर्स मास लेके आता है, यानी क्या करेगा, जमीन के साथ फ्रिक्शन करेगा, मटेरियल को उठाएगा, उखाड़ेगा, तोड़ेगा, राइट। तो ग्लेशियर जब किसी सरफेस पे मूव करता है तो वो नदी से डिफरेंट है। नदी तो स्मूथ करता है सरफेस को, ग्लेशियर क्या करता है, स्कार कर देता है सरफेस को, राइट। तो स्ट्राइएशंस कहते हैं उनको, याद रखिए ये शब्द, ग्लेशियल स्ट्राइएशंस क्रिएट करता है, यानी ग्लेशियर अगर कहीं से मूव कर गया ना तो सरफेस को उबड़ खाबड़ बना देगा, राइट। ये चीज को ध्यान रखना है। तो इसमें आप देख सकते हैं India में कितने सारे ग्लेशियर हैं हिमालयन रीजन में, और हर जगह इरोजन जो है वो बहुत ज्यादा होता है ग्लेशियर से। तो कहीं पे अब ग्लेशियर ना भी हो लेकिन आपको पता चल जाता है यहाँ पुराने समय में ग्लेशियर रहा होगा। कैसे? उस सरफेस को देख के, वहां पे आप देखेंगे तो मटेरियल को प्लक कर लिया गया है, तोड़ लिया गया, उठा लिया गया वहां से, तो प्लकिंग होता है। उसके अलावा एंगुलर रॉक्स मिलते हैं, राउंड बोल्डर्स आपको नदी किनारे मिलेंगे, यानी रनिंग वाटर का प्रोसेस। लेकिन ग्लेशियर किनारे आपको जहां ग्लेशियर रहा होगा वहां पे आपको शार्प एज वाले स्टोन्स मिलते हैं। तो ये डिफरेंस है जो ध्यान रखने के लिए है, राइट। तो ऐसे आप देख सकते हैं। अब ग्लेशियर से इरोजनल Landforms कौन से बनते हैं, तो ये सर्क स्ट्रक्चर है, सबसे कॉमन ग्लेशिएटेड एरियाज में। ग्लेशियर मास की वजह से क्या होता है, नीचे धंसता है और वहां पे कुछ ऐसे चेयर शेप्ड स्ट्रक्चर क्रिएट होता है। यहाँ ग्लेशियर है बैठा हुआ, तो ऐसे चेयर शेप्ड स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, सर्क बोलते हैं, राइट। और सर्क का जो है मटेरियल जब नीचे यहाँ से पिघल के यहाँ पे लेक बनाता है तो इसको टार्न कहते हैं। तो इसीलिए इसको सर्क एंड टार्न स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। टार्न लेक होता है, ग्लेशियल लेक, राइट। ऐसे ही हॉर्न्स एंड सिरेटेड रिजेस बनते हैं। तो हॉर्न्स एंड सिरेटेड रिजेस को अगर आपको देखना है तो ये देखिए, यहाँ पे बहुत कॉमन सी बात है, ये हॉर्न्स कैसे क्रिएट हुए, चारों तरफ से ना ग्लेशियर का इरोजन हो गया, हार्ड रॉक्स जो बच गए तो ये हॉर्न शेप में आ जाता है। ऐसे ही एरीट देखिए, ये जो आपके ग्लेशियर के जो फ्लैंक्स हैं, राइट, जिसको स्पर कहते हैं, उसमें अगर जिगजैग सरफेस क्रिएट हो गया, हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक, तो सॉफ्ट रॉक इरोड हो गया, हार्ड रॉक रह गया, तो आप जो जिगजैग टूथब्रश करते हैं वैसा सरफेस को एरीट कहते हैं। ऐसे ही अगर ये गैप क्रिएट हो गया तो इसको कोल कहते हैं। याद होगा India का नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट क्या है, इंदिरा कोल, राइट। तो ये कोल क्या है? ये गैप है, ये ग्लेशियर से ही क्रिएट हुआ है, राइट। ऐसे ही देखिए आप, अगर ये मेन वैली है, इसमें से ऊपर वाले एरिया से अगर वैली नीचे डिपॉजिट कर रहा है, ग्लेशियर ज्वाइन कर रहा है, तो इसको हैंगिंग वैली कहेंगे ऊपर वाले को, ये मेन वैली हो गया, राइट। इसके अलावा आउटवॉश प्लेन है, जब ग्लेशियर से पानी निकलने लगता है यहाँ से और यहाँ पे प्लेन में उसके लाए हुए मटेरियल जो मोरेन्स होते हैं वो डिपॉजिट होता है, तो इसको आप देखेंगे मोरेनिक स्ट्रक्चर मिलेगा। ये सब यहाँ बताया गया है। आप इमेजेस के थ्रू देखेंगे तो ज्यादा मीनिंगफुल लगेगा आपको कि देखिए क्या होता है, एस्कर्स डिपोजिशनल फीचर है, ड्रमलिन्स ऐसे आप देखिएगा तो ड्रमलिन जो फीचर है वो क्या है, ऐसे ऐसे फीचर है, डिपोजिशनल माउंड्स है। इसको कई बार बास्केट ऑफ एग भी कहते हैं, बास्केट ऑफ एग टोपोग्राफी। अगर कहीं पे सुनिए तो बोलिए क्या फीचर है, ग्लेशियर का डिपोजिशनल फीचर है, ड्रमलिन्स का फीचर है, राइट। आप देख सकते हैं। और इलोंगेटेड है तो इसको एस्कर्स कहते हैं, राइट। ये सब ग्लेशियर के जो आउटवॉश प्लेन होता है वहां पे आपको देखने को मिलता है। और जो मोरेनिक मटेरियल है जो ग्लेशियर डिपॉजिट करता है उसको मोरेन कहते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि लैटरल है, मीडियल है और टर्मिनल है, ये वर्ड्स यूज किए गए हैं, राइट। तो ग्लेशियर को आप समझिए कि ये जो फीचर्स हैं ये कैसे है। अगर ग्लेशियर ऐसे चल रहा है तो साइड में डिपोजिशन को बोलेंगे लैटरल, बीच में डिपोजिशन को मीडियल, एंड पे आप एंड मोरेन या टर्मिनल मोरेन बोलते हैं, राइट। ये सब चीजों को थोड़ा सा ध्यान रखते हैं। तो कई बार मीडियल मोरेन जो है वो ग्राउंड मोरेन से अलग यू नो डिस्टिंग्विश करना डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि ग्राउंड मोरेन जो है वो भी यू नो सरफेस के ऊपर डिपोजिशन है, बेसिकली ग्लेशियर हट गया, डिपोजिशन रह गया। तो ये सब चीजें हैं। एस्कर्स की बात हमने की, वहां पे ड्रमलिन्स की बात की, आउटवॉश प्लेन, ये सारी चीजें हैं उसमें, राइट। अब यहाँ पे देखते हैं कि ओशनोग्राफी की बात अगर करें, ओशन कैसे वेव और करंट लेके जब लैंड पे टकराता है, राइट। तो यहाँ पे कोस्टल एरियाज में कैसे फीचर क्रिएट होते हैं, वेव्स की वजह से, पावर जो जनरेट होता है उससे जो धक्का लगता है, इरोजन होता है, तो पत्थर टूटते हैं। तो यहाँ पे आपको चर्निंग ऑफ सेडिमेंट्स और ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। तो एक्शन ऑफ वेव में अगर देखेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन ऑफ लैंड भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, कोस्ट इमर्जिंग है या सबमर्जिंग वो इंपॉर्टेंट है, और हाई रॉकी कोस्ट है या सबमर्ज कोस्ट है ये इंपॉर्टेंट है। तो जिस तरह से आपका मटेरियल है और जैसा वेव का नेचर है, ये दोनों एस्पेक्ट पे डिपेंड करता है कैसा फीचर बनेगा, राइट। तो सबसे पहले आते हैं हाई रॉकी कोस्ट। अगर रॉकी एरिया है और हाई कोस्ट है, यहाँ पे बार बार वेव टकराएगा तो रॉक इरोड करेगा, राइट। तो आप देखेंगे यहाँ पे ऐसे एरियाज में, खास करके स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में तो आपको देखने को मिलता है ग्लेशिएटेड वैलीज, फियोर्ड्स कहते हैं उनको, राइट। लेकिन नॉर्मली अगर आप देखेंगे तो वेव कट प्लेटफॉर्म आपको क्रिएट होता हुआ दिखेगा, राइट। तो क्या हुआ, ये पत्थर ऐसा था, ये अब ऐसा हो गया, तो अब यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म क्रिएट हो गया, ये इरोड कर दिया वेव ने, राइट। तो ये फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, बैरियर बार्स, लगून, स्पिट, ये फीचर मिलते हैं। और लो सेडिमेंट्री कोस्ट में क्या है, क्योंकि ये सेडिमेंट्री कोस्ट है और लो लाइंग है, तो ये फ्लैट एरियाज है लार्जली, राइट। इसमें आपको बीचेस मिलेंगे, लगून्स मिलेगा, टाइडल क्रीक्स एंड मार्शेस मिलेंगे, स्वैम्प मिलेंगे, क्योंकि सॉफ्ट है, गड्ढे क्रिएट होते हैं वहां पे, राइट। तो आप देखेंगे बैरियर बार, स्पिट, लगून, ये सब आपको फीचर देखने को मिलेगा।
और आप इन फीचर्स को ना गूगल इमेजेस में जाके जरूर देखिए ताकि आपको इसके इमेजेस समझ आए कि लगून कैसा दिखता है। चिलिका लेक कहाँ है India में, जरा इसको गूगल करके देखिए वो किस तरह का लगून फॉर्मेशन है, राइट। तो ये सब चीजों को आप थोड़ा इमेज के थ्रू भी देखिए, मैप के थ्रू देखिए। और इरोजनल Landforms में क्या बनता है, जो ये वेव कट प्लेटफॉर्म वाला एरिया था वहां क्लिफ, टेरेस, केव, स्टैक, ये सब क्रिएट होता है, वेव के द्वारा कट करते हैं मटेरियल को। और डिपोजिशनल Landforms में देखेंगे तो बीचेस, ड्यून्स, आप अगर जाएंगे समंदर किनारे तो आपको ये देखने को मिलेगा, राइट। ऐसे ही बार्स मिलते हैं, स्पिट्स मिलते हैं। तो आप देखेंगे बैरियर बार है कैसा कि ये मेनलैंड है, ये आइलैंड है, इसके बीच में ऐसे कुछ डिपोजिशन हो गया, या आइलैंड नहीं भी हो तो यहाँ पे अगर ऐसे बार हो गया तो इसको बैरियर बार कहते हैं, राइट। तो ये सब चीजें हैं जो ध्यान रखने के लिए है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सैटेलाइट इमेज में गोदावरी डेल्टा में यहाँ पे, राइट। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग सा एक स्पिट फॉर्मेशन है, ये आप देख रहे हैं, ये जो इमेज हुआ इस तरीके से। अब ये एक ऐसे इंटरनल बे एरिया क्रिएट हो गया, तो ये अच्छा है, ये आप इस तरह से इमेज के थ्रू देख सकते हैं, एनसीईआरटी में दिया गया है, राइट। अब विंड जो है वो है एओलियन प्रोसेस, याद रहेगा, एओलियन कहते हैं Landforms जब विंड से कोई लैंडफॉर्म बने। अब विंड से बने मतलब कहाँ विंड फास्ट चलता है, डेजर्टिक कंडीशन में, तो डेजर्ट Landforms की बात करते हैं, इरोजनल और डिपोजिशनल फीचर, राइट। अब डेजर्ट माउंटेन्स में भी होता है कुछ एरियाज में, जहां पे माउंटेन है वहां डेजर्टिक कंडीशन है, और कहीं प्लेन एरिया भी है। तो माउंटेन वाला एरिया में अगर डेजर्ट होगा तो वहां पे माउंटेन फीचर को वो तोड़ेगा और इरोड करेगा। और इसमें आप देखिए कितने तरीके के विंड्स हैं, eddies, whirlwind, updraft, downdraft, ये सारे नेम्स हैं और ये टर्बुलेंस क्रिएट करते हैं, धक्का मारते हैं मटेरियल को और इरोड करते हैं, राइट। तो इससे बहुत सारे सरफेसेस क्रिएट होते हैं। तो इरोजन होगा तो erosional landforms by wind क्या क्रिएट होगा, पेडिमेंट बनेगा, पेडीप्लेन बनेगा। तो अगर कोई पहाड़ है, इससे विंड टकराया तो धीरे धीरे इसके मटेरियल को तोड़ेगा और ये मटेरियल नीचे आके गिरेगा, ये स्लोप इवॉल्व होगा ऐसे, तो इसी को हम पेडिमेंट कहते हैं। देखिएगा जो डेब्री मटेरियल पे जो ये फुट पे कवर होता है इसको पेडिमेंटेशन बोलते हैं, राइट। और इसी को अगर आप लॉन्ग टर्म में देखिए, ये सारा अगर पहाड़ ऐसे था, ये पेडिमेंट टूटते टूटते क्या हुआ, इधर भी पहाड़ था, टूटते टूटते ये पूरा एक प्लेन एरिया बन गया। तो इसको बोलते हैं कि ये प्लेन है लेकिन ये प्लेन अनड्यूलेटेड प्लेन है, ऐसा कुछ प्लेन है, इसको बोलते हैं पेडी प्लेन, राइट। और पेडीप्लेनेशन जो प्रोसेस है एलसी किंग ने दिया था, वही प्रोसेस है पूरा, राइट। तो आप देख सकते हैं इंसेलबर्ग हो गया, जो अगर इधर से विंड आया इधर से आया और ये एक ऐसा स्ट्रक्चर रह गया, तो ये इंसेलबर्ग रह गया जो इरोड नहीं हो पाया। अच्छा, मोनेडनॉक्स था जो इरोड नहीं हो पाया वाटर से, और ये जो विंड से इरोड नहीं हो पाया, राइट, इसको इंसेलबर्ग कहते हैं डेजर्टिक कंडीशन में, एओलियन Landforms में। ऐसे ही प्लायाज एक फीचर है, आप देखेंगे डेजर्ट में आपको प्लेन एरियाज में मिलेगा, जहां पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ग्रेजुअल डिपोजिशन ऑफ सेडिमेंट होता है, राइट, प्लेन एरियाज में। तो प्लायाज जो है वो कई बार शैलो लेक्स में कन्वर्ट हो जाता है, खास करके सॉल्ट लेक्स देखेंगे, राइट, अल्कली फ्लैट्स भी कहते हैं, सांबर लेक राजस्थान में बहुत फेमस है, और भी एरियाज में गुजरात में आपको देखने को मिलता है India में। और deflation hollows and caves create होता है, अगर ये पत्थर है, हवा इसके अंदर टनलिंग करने लग जाती है, केविंग करने लग जाती है, तो ये डिफ्लेशन हॉलोज बन जाता है, ब्लो आउट्स बन जाता है, केव्स बन जाता है।
ऐसे ही बहुत सारे एरियाज में अगर हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक ऐसे स्ट्रक्चर हो, राइट, और इस पे हवा लगे दोनों तरफ से, तो ऊपर में हार्ड रॉक रह जाता है और नीचे का सॉफ्ट रॉक इरोड हो जाता है। इसी को क्या कहते हैं? मशरूम रॉक्स, पेडेस्ट्रल रॉक्स। ये बहुत कॉमनली अवेलेबल होता है डेजर्टिक एरियाज में, आप देखेंगे, राइट। तो ये सारा फीचर है। इसके बाद आप आ जाइए सैंड ड्यून्स पे। तो डेजर्ट में ड्यून्स, हमारे थार डेजर्ट में तो सारे ड्यून्स अवेलेबल हैं India में, तो आपको दिखने को मिलता होगा। बार्कन हो गया ये क्रिसेंट शेप वाला, ये सीफ हो गया जो तलवार होता है, जो खुखड़ी होता है वैसा शेप का सीफ, राइट, जापानीज वर्ड से आता है ये तलवार शेप। और ये हो गया पैराबोला, ये वाला जो स्ट्रक्चर है, राइट। और अगर विंड का डायरेक्शन ऐसा है और मटेरियल इसके इस तरफ डिपॉजिट हो रहा है 90 डिग्री पे, तो इसको ट्रांसवर्स ड्यून कहते हैं। और अलोंग द विंड अगर मटेरियल डिपॉजिट हो रहा है, राइट, तो इसको लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स कहते हैं। ये सारा का सारा जो है फीचर है इसमें, तो आप देख सकते हैं barchans, parabolic dune, siefe, transverse dune, ये सारा का सारा फीचर यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है और नीचे फिर से एक्सरसाइज दिया गया है। तो मैं आशा करता हूं कि ये सारे Landforms जो हैं इसको आप अच्छे से अभी समझ गए होंगे प्रोसेस वाइज। इसको पढ़ने का और बेटर तरीका क्या होगा, ऊपर लिख दीजिए लैंडफॉर्म का नाम, उसका erosional feature left hand side में, depositional feature right hand side में, और कोशिश करिए कुछ डायग्राम के थ्रू बनाने का, राइट। इससे आपका एक अच्छा रिवीजन हो जाएगा। तो ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और जियोमॉर्फोलॉजी में सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर अगर कहिए तो ये Landforms है। इससे एक ना एक क्वेश्चन हर एग्जाम में जहां पे भी ज्योग्राफी पूछा जाता है उसमें पूछा ही जाता है, किसी ना किसी फीचर से पूछ देंगे। कभी स्पीलियोथेम्स पूछ लिया गया तो कहीं एओलियन Landforms में से, कई बार you know karst landform से, अंडरग्राउंड वाटर से पूछ लेते हैं। और रिवर का फीचर तो सबसे कॉमन है, तो उससे तो कई बार क्वेश्चन आ ही जाते हैं कि मोनेडनॉक क्या है, इंसलबर्ग पूछ लेते हैं कई बार। तो इसीलिए आप ये जो छोटे-छोटे टर्मिनोलॉजीज आपने सीखी इसके अंदर रिवीजन में, इसको आप जरूर लिखिए और इसको इमेज के थ्रू, जैसे ड्रमलिन सीखा है, बास्केट ऑफ एग टोपोग्राफी, तो ऐसे करके और भी फीचर्स जो आपने देखे, इन सब का प्रोसेस क्या है और फॉर्म क्या है, दोनों को लिख के इरोजनल डिपोजिशनल का एक क्लास बना के आप फ्लो डायग्राम या माइंड मैप बना के इसको पढ़ सकते हैं, अपने लिए नोट्स बना सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको हेल्प करेगा। और अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe, do share this videos, ठीक है। और हम आगे के चैप्टर्स को भी ऐसे ही सीक्वेंस में लाते रहेंगे। और जब एनसीईआरटी सीरीज खत्म हो जाएगा तो ऑब्वियसली हम बाकी के सब्जेक्ट्स के जो जीएस के पेपर के कवरेज करेंगे वो भी हम इस चैनल पे करने वाले हैं। So don't go anywhere, keep learning, keep subscribe and please share as much as possible. We need more viewers on this channel, right, to get us encouraged. तो इसको आप करते रहिए। All the best wishes.